दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पहला नेशनल Maritime Security Coordinator के बारे में। जी हाँ दोस्तों, भारत को यहाँ पे पहला Maritime Security Coordinator मिल गया है, जो कि दोस्तों अपॉइंट करा गया है गवर्नमेंट के द्वारा। Vice Admiral रिटायर्ड हैं G Ashok Kumar जी को। और आज की वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से ये जो सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर है ये काम करने वाला है, Maritime Security हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, ये सारी बातें हम लोग अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, कहीं पर कोई डाउट होता है अगर आप लोग को, आप लोग को कोई कन्फ्यूजन होती है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, और दोस्तों अगर आप लोग की कोई डिमांड है, आप लोग चाहते हैं कि क्या आप लोगों के लिए जीके, जीके की एक पूरी वीडियो बना दी जाए जहां पे कुछ सवाल हो, आपको सॉल्यूशन बताया जाए, एमसीक्यू वगैरह डिस्कस हो, तो वो भी आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और डिस्कस करते हैं first national maritime security coordinator के लिए। पर दोस्तों उससे पहले बता दूं आप लोगों को कि 19 फरवरी तक जो ऑफर आप लोगों के लिए लाया गया है, जहां पे आप लोगों को 20% का ऑफ मिल रहा था एजुकेटर कोड को यूज़ करने के लिए। ओके, अगर आप लोग एजुकेटर कोड को यूज़ करेंगे तो आप लोग को 20% का ऑफ मिलेगा। और दोस्तों जो हमारा कोड है वो है Studyi IAS. एक और बात दोस्तों, यहाँ पे आप लोग के लिए 23 फरवरी तक एक और नया आप कह सकते हैं सब्सक्रिप्शन लाया गया है, जहाँ पे आप लोग को 50% तक ऑफ मिलेगा। उसके अंदर आप लोगों को जीएस और सी सेट की मॉक टेस्ट सीरीज मिलेगी, एलपीआई होगा आपका और इन डेप्थ एनालिसिस होगा वीडियो सॉल्यूशन के साथ। यहाँ पे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे कोड के से यूज़ करके। और दोस्तों बता दूं कि UPSC CSE के जो नए बैचेज हैं ये भी आप लोग को देखने को मिल रहे हैं 19 फरवरी से ही, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो जाके यहाँ पे अवेल कर सकते हैं। आप सभी को बता दूं कि स्कोर बूस्टर टेस्ट सीरीज भी लाई गई है, जहां पे आप लोग को मंडे टू फ्राइडे सुबह 10 बजे 15 क्वेश्चन 15 मिनट का आपके पास टाइम रहता है। और ये पूरी तरीके से जो टेस्ट सीरीज है ये आपको प्रीलिम्स के लिए देखी गई है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे भी आप काफ़ी आराम से जाके एनरोल कर सकते हैं। 20 फरवरी को आप लोग का PYQ special UPSC CSE combat होने वाला है, जहां पे 54 क्वेश्चन और 60 मिनट का टाइम रहेगा। यहाँ पे भी आप लोग काफ़ी आराम से जाके एनरोल कर सकते हैं। बस एनरोल करते वक्त आप लोग को जो हमारा कोड है Studyi IAS वो यूज़ करना है। अब दोस्तों बात करते हैं हम लोग अपने इस टॉपिक के बारे में, जो India का पहला Maritime Security Coordinator बना है, इसके बारे में। देखिए दोस्तों, जब आप लोग को पता होगा कि 26/11 terrorist attack हुआ था, उसके बाद India की गवर्नमेंट जो है वो पूरी तरीके से इस काम में लग गई कि किस तरीके से वो जो हमारे नेशन की Maritime Security है इसे और स्ट्रॉन्ग कर सकती है। और इसी बात को ध्यान रखते हुए हमारी गवर्नमेंट ने अपॉइंट करा है vice admiral retired G Ashok Kumar को as the nation's first national maritime security coordinator.
और दोस्तों इन्हीं का यहाँ पे आप कह सकते हैं पूरा काम रहेगा कि यही देखेंगे कि कंट्री की जो Maritime Security है इसे हम लोग और बेहतर तरीके से कैसे कर सकते हैं, क्या चीज़ें हैं जिनको हम और अच्छे करके, जो भी अगर आगे हमें इन चीज़ों के बारे में जो हिंट वगैरह है, जो भी आप कह सकते हैं काम रहता है हमारा, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन करनी हो, चाहे उसके लिए सिक्योरिटी लगानी हो, कोई भी काम है अगर इस पूरे सेक्टर में, Maritime Security के सेक्टर में, तो उसकी देखरेख अब ये करेंगे। अगर दोस्तों पूरा ओवरव्यू आप लोगों को, तो ये बता दूं कि ये जो पूरा मूव लिया गया है, इतना बड़ा जो मूव लिया गया है, ये पूरे तरीके से ऐसे लिया गया है कि हम लोग इस तरीके से इंश्योर कर सकें कि हमारे जो डिफेंस स्टेक होल्डर्स हैं हमारे नेशन के लिए, वो कैसे हम लोग अपने कंट्री के इंटरेस्ट में जो सिक्योरिटी है उसको और बेहतर कैसे कर सकते हैं। बेसिकली ये जो सिक्योरिटी आपको बता दूं कि एक कैबिनेट कमेटी बनाई गई थी पिछले साल, ओके, उसने यहाँ पे अप्रूवल दिया था इसी के पोस्ट के क्रिएशन के लिए। वहीं पे आपको बता दूं कि एक कमेटी बनाई गई जहां पे ये बताया गया कि देखिए ऐसा है कि अगर आप लोग को ये काम करना है तो एक ऐसी पोस्ट बनाई जाए जो आप कह सकते हैं पूरे तरीके से इसे हैंडल कर रही हो। ओके, काफ़ी सही बात है। अगर हम लोग कोई भी काम हमें करवाना है, मान लीजिए अगर आप लोग को अपने घर में ही कोई शादी वगैरह करवानी है तो आप लोगों को एक हेड रखना पड़ेगा जो कि देखेगा कि आखिर शादी में जो काम हो रहे हैं वो सही तरीके से हो रहे हैं या नहीं। ओके, इसी तरीके से कुमार जी को यहाँ पे अपॉइंट करा गया जो कि रिटायर्ड हुए थे लास्ट ईयर जुलाई में ही। और गवर्नमेंट ने ये जो पूरा मूव लिया है ये इसी तरीके से लिया है कि हम लोग कैसे जो नेशन की Maritime Security है इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। आप लोग को पता होगा कि 26/11 का जो terrorist attack हुआ था, टेररिस्ट जो थे वो यहाँ पे सी रूट से ही आए थे और फिर वो लोग आप कह सकते हैं मुंबई में घुस गए और आप लोग को फिर आगे की कहानी पता ही है। देखिए दोस्तों किस तरीके से जो आपकी नेशनल Maritime Security Coordinator काम करता है ये बता दूं। देखिए सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इसको पहले हेड कर रहे थे जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल हैं अजीत डोभाल जी, वो मतलब कि उसके अंडर ये आती थी, पर बेसिकली उनका काम ये नहीं था। लेकिन इस बार जो पोस्ट बनाई गई है इसका यही काम है, मतलब कि वो सिक्योरिटी, Maritime Security पे ही ध्यान देने वाले हैं। जो कुमार जी हैं इनका पूरा ध्यान ही इस पे रहेगा। पहले क्या था कि अजीत डोभाल जी जो हमारे एनएसए हैं, ये आपको बता दूं कि इसको हेड करते थे, मतलब कि मेन तो वो यहाँ पे हमारे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के हैं, लेकिन वो Maritime भी देख रहे थे, तो यहाँ पे हम लोग सही तरीके से कोऑर्डिनेट नहीं करवा पा रहे थे। लेकिन अगर दोस्तों ऐसा हुआ है कि जहाँ पे एक इसके लिए अलग पोस्ट बना दी गई है तो वो हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अब वो पोस्ट जो है वो पूरे तरीके से उसी पे ही ध्यान देगी, उसी काम पे ही नज़र रखेगी। जो हमारी NMSC है ये बेसिकली कोऑर्डिनेट करती है कोस्ट गार्ड के साथ, इंडियन नेवी के साथ, और भी जितनी यहाँ पे अलग-अलग हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं जो कि हमारे कहीं ना कहीं Maritime या फिर कोस्टल सिक्योरिटी में इन्वॉल्व हैं। हमारी तेरह यूनियन टेरिटरीज जो कि बता दूं आपको कोस्टल स्टेट्स हैं कंट्री की, वो ये सभी आप कह सकते हैं साथ में मिलकर काम करते हैं। कोई भी काम होता है, कोई भी आपको बता देता हूँ, कोई अगर इन्हें कोई टास्क कोई ऑपरेशन करना है तो ये सभी साथ में मिलकर काम कर रहे होते हैं।
अगर दोस्तों हम लोग vice admiral retired G Ashok Kumar के बारे में बताऊं आपको, तो इन्होंने यहाँ पे बता दूं कि सर्व करा था as the nation thirty fifth navy vice chief के तरीके से। और बता देता हूं कि ये जो पोजीशन थी ये इन्हें मिली थी 2019 में और इन्होंने सर्व करा था जुलाई 2021 तक। इस तरीके से इनकी पूरी जो लाइफ है वो रही है। और दोस्तों अगर 26/11 अटैक की बताऊं तो 26 नवंबर 2008 में 10 टेररिस्ट पाकिस्तान से आए थे और वो मुंबई में घुसे थे वाया सी रूट। ओके, इस तरीके से उन्होंने आप कह सकते हैं इस पूरे जो काम था इसको अंजाम दिया था। और इस पूरे terrorist attack, attack के अंदर काफ़ी सारी लोकेशंस पे आपको बता देता हूँ टेररिस्ट आए थे और लगभग 166 लोगों को मारा गया था और इंजरी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली थी। ओके, इसके बाद दोस्तों काफ़ी सारा जो गन डाउन हुआ था नेशन के आर्मी के द्वारा, काफ़ी बहुत लंबी फाइट चली थी, गन फाइट आप लोग को पता होगी, बहुत चर्चा में ये रही थी। ओके, इसके बारे में आप लोग को मुझसे ज़्यादा ही पता होगा। ओके दोस्तों, तो ये था हमारा पूरा टॉपिक जहां पे आप लोग को पता लग गया होगा कि किस तरीके से India का पहला Maritime Security Coordinator काम करने वाला है, हमारी जो Maritime Security है ये कैसे काम करती है। ओके, लेकिन अगर अभी कोई आपके पास डाउट है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.